जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? तो 2023 की Galaxy Watch 6 series launch हो चुकी है, जिसके अंदर एज यूजुअल वो 6 और वो 6 Classic दो मिलेंगे, डिफरेंट साइज और प्राइस के साथ, वो सब अभी बताता हूं मैं आपको। मेरे पास है वो 6 Classic 47 mm LTE variant है मेरे पास, ये ब्लूटूथ वेरिएंट में भी आता है। और लास्ट ईयर वॉच 5 और 5 प्रो आया था, Classic नहीं आया था, आपको याद होगा तो। तो रोटेटिंग बेजल जो होता है वो मिसिंग था, फीचर था वहां पे टच करके हम स्वाइप कर सकते थे, but last time watch 4 classic में रोटेटिंग बेजल था, फिर 5 में नहीं आया। अभी Watch 6 Classic में रोटेटिंग बेजल वापस आ चुका है। And by the way let me clear, ये वीडियो वैसे Samsung के साथ कोलैबोरेशन में बन रही है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा क्या नया आया, क्या चीजें चेंज हुई है। स्पेशली जैसे टैप एंड पे फीचर आया फर्स्ट टाइम India में गैलेक्सी वॉच से शॉपिंग कर सकते हो भाई, और वॉच के साथ पेमेंट कर सकते हो। और भी साथ में कुछ चेंजेस हुए हैं, वो सब मैं अभी शो करता हूँ कैसे। Unboxing शुरू कर लिया जाए। मेरे पास जैसे मैंने कहा वो 6 Classic 47 mm silver colour में है, ये ये ब्लैक कलर में भी आता है। यहाँ यूजर मैनुअल के साथ वायरलेस फास्ट चार्जर मिलता है, जो वॉच की Battery को 45% 30 मिनट में चार्ज कर सकता है। ये मेरे पास वैसे वॉच 4 भी है, रिसेंट मैंने बाय कर लिया था, वो अमेज़न ऑफर में काफी सस्ते प्राइस पे मिल गया था। एंड वॉच 6 Classic इस बार वॉच 4 Classic के कंपैरिजन में 21% बिगर Battery के साथ आता है। तो इसका मतलब ये कह सकते हैं, जैसे मेरे पास वॉच 4 Classic LTE वाली है, तो LTE के साथ अगर आप डेटा एक्सेस करते हो तो Battery उस हिसाब से ऊपर नीचे होगी, अदरवाइज नॉर्मल कंडीशन में एक दिन निकालती है। इसको मैंने लॉन्ग टाइम टेस्ट नहीं किया Battery बैकअप अभी वो 6 Classic का, बट जो इंप्रूवमेंट है उसके हिसाब से एक दिन इजीली, और अगर आप कुछ features या फिर Battery सेविंग वगैरह के साथ यूज करेंगे दो दिन तक चल सकती है। फर्स्ट चेंज ये मिला। सेकंड चेंज ये कि भाई इस बार Display साइज को बड़ा किया गया है, 20% लार्जर Display. इनफैक्ट ये गैलेक्सी वॉच सीरीज में बिगेस्ट Display है, और ऐसा नहीं कि वॉच को बहुत बड़ा कर दिया गया है। अगर मैं side by side watch 4 classic दिखाऊं तो Watch 6 Classic में एक तो बेजल स्लिम मिलते हैं, और साथ में जो ये रोटेटिंग बेजल है इसका साइज भी काफी थिन कर दिया गया है। एंड ये सुपर एमोलेड Display है, ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑप्शन के साथ आता है, एंड Display काफी ब्राइट है, डायरेक्ट सनलाइट वगैरह में विजिबिलिटी में दिक्कत कभी नहीं होती। तो Display का साइज बड़ा हुआ, और साथ में ये साइड में स्टेनलेस स्टील है, बैक साइड यहाँ पे सारे सेंसर दे रखे हैं, और प्रोटेक्शन है भाई sapphire crystal glass. By the way वो 6 Classic में स्टेनलेस स्टील मिलेगा, और जो वो 6 है वहां आर्मर एल्यूमिनियम मिलता है। नेक्स्ट एक और चीज मिला यहाँ पे, जो स्ट्रैप को अगर अलग करना हो, ये आप देख रहे हैं सिंगल टैप बटन है, टैप करना है ये बाहर, तो अभी इजी हो गया टैप करके रिमूव करना। और यहाँ पे वैसे मेरे पास तीन स्ट्रैप भी आए हुए हैं, एक है D buckle eco leather band, दूसरा है स्पोर्ट बैंड, तीसरा है फैब्रिक बैंड। डी बकल इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये कुछ इस तरीके से मैग्नेटिकली अटैच हो जाता है, और ये फैब्रिक बैंड जो है काफी सॉफ्ट मटेरियल का है, और साथ में ये एक स्पोर्ट बैंड है, ये हमने लास्ट ईयर भी देखा, लेकिन अभी वही है, सिंगल बटन मिल जाता है रिमूव करने के लिए या फिर क्लिप करने के लिए। नेक्स्ट इसमें जो टैप एंड पे फीचर दिया हुआ है, इसको मैं रियल लाइफ में टेस्ट करने के लिए क्या किया, पहले तो इसको आपको ना सेटअप करना पड़ता है। Samsung का डिवाइस होगा, उसमें जो Samsung वॉलेट मिलता है उसके अंदर आपका कार्ड वगैरह ऐड होता है ना, उसी के साथ सिंक होके वो कार्ड डिटेल आपका वॉच के साथ ऐड हो जाएगा। और उसके बाद जैसे मैं यहाँ स्टोर में गया, रैंडम यहाँ पे कुछ भी मैंने बाय कर लिया, उसके बाद बिलिंग काउंटर पे जाने के बाद जाहिर सी बात है वो मशीन NFC वाली होनी चाहिए बस, जो नॉर्मली आपको अच्छे अच्छे स्टोर में हर जगह मिलती है। तो वॉच के अंदर आपको Samsung पे ओपन करना है, ओपन करते ही कहता है भाई press and hold back button, इसको आपको प्रेस एंड होल्ड करना है और आपको मशीन के पास ले जाना है, ऑटोमेटिकली आपका बैलेंस डिडक्ट हो जाएगा। बाय the way यहाँ पर आपको ना पासवर्ड भी सेट करना पड़ता है जब आप tap and pay feature enable करते हो, मे बी सिक्योरिटी के लिए, ताकि कोई और आपकी वॉच ले जाके पेमेंट ना कर पाए। हालांकि ये इनेबल करने की वजह से बार बार फिर आपको वॉच यूज करने के लिए पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। I wish future में इसके अंदर है फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन आ जाए। उसके बाद बात करें अगर परफॉर्मेंस वाले पार्ट की, तो यहाँ पे न्यू प्रोसेसर है Exynos W nine three zero, two G B RAM, sixteen G B storage, Bluetooth five point three, और ये प्रोसेसर थर्टी फोर परसेंट फास्टर काम करता है। और एक्चुअल लाइफ में भी, क्योंकि मेरे पास वॉच फोर भी है जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ एल टी वाला, तो इसके कंपैरिजन में जो इसके जो एनिमेशंस वगैरह है, जो Watch 6 Classic है यहाँ पर अगर मैं दिखाऊं तो जो एनिमेशन है वो डेफिनेटली फास्ट फील होते हैं, थोड़ा रिफाइन भी किया गया है पहले से। उसके बाद Smartwatch है तो सारे स्मार्ट features के साथ आती है। यहाँ पर आपको वेयर ओएस मिल जाता है, जहाँ प्ले स्टोर मिल जाता है। प्ले स्टोर के अंदर जाके आपको वेयर ओएस बेस्ड काफ़ी सारे एप्लीकेशन मिल जाती है, लाइक व्हाट्सएप मिल जाता है, Amazon music, contact, Spotify, Google Keep, YouTube, multiple applications आपको मिल जाती है। इनफैक्ट मैंने नोटिस किया, जैसे अगर आप टाइपिंग करते हैं तो कीबोर्ड, क्योंकि डिस्प्ले का साइज थोड़ा बड़ा हुआ है, उसकी वजह से टाइपिंग पहले से थोड़ा आसान हो गया है। एंड साथ में न्यू वॉच फेसेस, ये वाला नए वाला सबसे कूल लगता है मुझे। इसमें ना आपको नए भी मिल जाते हैं, लाइक टैप एंड होल्ड करो आपको और भी वॉच फेसेस ये सब मिल जाते हैं। और यहाँ से आप ऐड भी कर सकते हो मल्टीपल वॉच फेसेस को। उसके बाद आप चाहे तो इसको बिल्कुल कस्टमाइज कर सकते हैं। और जाहिर सी बात है ये वॉच आपकी गैलेक्सी वेरेबल एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट होती है। और अगर आपको सारा डेटा देखना है इसका तो वो सैमसंग हेल्थ एप्लीकेशन में देखने को मिलता है। लाइक जैसे ये स्लीप ट्रैकिंग में चेक कर रहा था, उसका सारा डेटा यहाँ शो करता है, भाई कितने घंटे आप डीप स्लीप था या नॉर्मल स्लीप था, या फिर स्नो डिटेक्शन वाला फीचर भी मिल ही जाएगा, वो पहले भी था। बाकी features भी आपको मिल जाएंगे, जैसे बॉडी कॉम्पोजिशन, जहां से अपना फैट, मास, बॉडी वाटर, ये सारे बॉडी एनालिसिस कर सकते हो, तो आपको एक आइडिया लग जाता है। बाकी अगर आप भाई सीरियस हेल्थ इश्यूज है तो फिर प्रॉपर इक्विपमेंट ज्यादा रिकमेंडेड होते हैं। उसके अलावा जितने स्मार्ट वॉचेस के features मिलते हैं, चाहे आपको हार्ट रेट सेंसर की बात करें या फिर अगर आपको ढेर सारे एक्सरसाइज मोड मिल जाते हैं, इनफैक्ट वर्कआउट रूटीन को आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको डेली ना बार बार एक्सरसाइज को सिलेक्ट नहीं करना पड़ेगा, वो रूटीन के हिसाब से आपका शो करता रहेगा। And for safety SOS feature मिल जाता है, जहां पे आप अपना कॉन्टेक्ट सेट कर सकते हैं इमरजेंसी कॉलिंग के लिए, और अपनी मेडिकल इन्फॉर्मेशन भी ऐड कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ इसके अंदर देखने को मिलता है। जो न्यू चेंजेस हुए वो भी बताया मैंने आपको। और फाइनली अगर प्राइसिंग की बात करें तो जैसे मैंने कहा वो सिक्स आता है और वो सिक्स Classic, दो वॉचेज मिलेंगी। वो six twenty nine triple nine से शुरू होता है और watch six classic thirty six triple nine से शुरू होता है। अब इसमें एल टी वेरिएंट भी आता है, ब्लूटूथ वेरिएंट भी आता है, अलग अलग साइज आते हैं। जैसे वो सिक्स फोर्टी और फोर्टी फोर एम एम में आता है और वो सिक्स Classic फोर्टी थ्री और फोर्टी सेवन एम एम में आता है। एग्जैक्ट प्राइस और डिटेल मैं आपको यहाँ शो कर दूंगा। बाकी इन पे कुछ ऑफर है, जैसे सिक्स थाउजेंड कैशबैक है, फोर थाउजेंड अपग्रेड बोनस है, तो इसकी वजह से इसका प्राइस और कम हो जाएगा। यानी कि वो सिक्स ऑफर के साथ फोर्टी एम एम के साथ नाइनटीन ट्रिपल नाइन तक मिल सकता है। और अगर कंक्लूजन की बात करें, कंक्लूजन बहुत सिंपल है। दो ही वॉचेज मिलती है आपको मार्केट में जो एक्चुअल स्मार्ट वॉचेज है, या तो एप्पल Smartwatch या फिर Samsung Galaxy smart watch. Android users के लिए आपके पास ये गैलेक्सी वॉच आती है, और अगर आप सैमसंग इकोसिस्टम में है तो आपको कुछ features एक्स्ट्रा डेफिनेटली देखने को मिलते हैं। और जैसे सैमसंग का फोन यूज करते हैं इकोसिस्टम में, जैसे आप अपनी वॉच से अपने फोन का कैमरा कंट्रोल कर सकते हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग, फोटो क्लिक या जूम इन जूम आउट, ये ऑप्शन मिल जाता है। प्राइस इनका प्रीमियम होता है और प्रीमियम features भी मिलते हैं, और जिनका बजट कम होता है फिर वो लास्ट जनरेशन वाली वो चीज़ डिस्काउंट पे मिलती है। बट हाँ, इसमें भाई नई चीज़ें ऐड हुई हैं, specially tap and pay feature, display का साइज बढ़ा हुआ है और यूआई स्मूथनेस वगैरह इंप्रूव किया गया है। आपको कैसी लगी वॉच कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।